दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके ही अपने YouTube चैनल इंडियन क्लास में। इस वीडियो में जो है आप लोग क्लास 10th का मैथ का सलूशन करेंगे। सबसे पहले आपको ये जानकारी होना चाहिए कि इस चैनल पर आपको जो है क्लास 10th का मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश पढ़ाई जाएगी। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है मैथ का और क्लास 10th का जो सब्जेक्ट बोला गया है वो पूरी तैयारी कराई जाएगी इस चैनल पर। तो चलिए पहले हम इस वीडियो में जान लेते हैं कि कौन सा क्वेश्चन करने वाले हैं। तो आज जो है 1.1 प्रश्नावली कितना 1.1 का क्वेश्चन नंबर हम लोग 1 करने वाले हैं। क्वेश्चन 1 का हम लोग सोल्यूशन करने वाले हैं। इसको जो है method by method total question आपको पढ़ाया जाएगा। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि जो है इसमें हम लोग कौन सा क्वेश्चन करने वाले हैं। तो सबसे पहले 1 कहता क्या है क्वेश्चन, ये पढ़ना जरूरी है, तो एक बार उसका री-, उसको रीडिंग कर लीजिए। निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए, यानी यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके ही इसका सॉल्यूशन करना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले इसको एक बार क्वेश्चन को लिखते हैं। 135 और 225 है, क्वेश्चन है 135 और 225 और 225 का इसका जो है हम लोग को सॉल्यूशन करना है। तो अब इसको जो है हम लोग कैसे सोल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि क्या लिखना है। यहाँ पे जो है रफ वर्क करना है। रफ वर्क में 135 और 225 को जो हम लोग पहले बनाए हैं एच सी एफ भाग विधि से, एच सी एफ भाग विधि से जो हम लोग पहले बनाते थे उसी तरह हम लोग को यहाँ पर बनाना है। अब जो है हल करने के लिए हम लोग हल लिख देंगे, या यहाँ पे हम लोग हल करना चालू करेंगे। तो किस विधि से, सबसे पहले रफ वाला काम कर लेते हैं कि ताकि आपको समझ में आ जाए कि करना क्या है हम लोग को। तो यहाँ पे इसको हम लोग एच सी एफ निकालेंगे। तो 35 का एच सी एफ एक से होगा तो कितना आएगा 135, घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे हम लोग घटाएंगे तो हम लोग का आएगा 90, कितना आएगा 90, और ये कट जाएगा। और फिर जो है यहाँ 90 जो ये रहता है वहीं यहाँ पे ला देना है 135, ठीक है। और फिर इसको जो है हम लोग को क्या करना है, ये 35 अब इससे अब भाग देंगे 90 से 135 में, तो 90 एकन 90, और इसके बाद हम लोग घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, हम लोग को आ जाएगा 45, कितना आएगा 45। और 45 को जब हम लोग 45 को भाग देंगे कितना में, 90 में, तो 90 क्या होगा कट जाएगा, यानी 45 दूना 90, इस तरह से आपका वैल्यू इधर नीचे कट जाएगा, या जीरो लिख सकते हैं, ठीक है, यानी दोनों लिख सकते हैं, काट भी सकते हैं या जीरो लिख सकते हैं। अब रही बात कि इसमें है कौन क्या है, ये जानना जरूरी है। तो हम लोग इसको भाज्य बोलते हैं, क्या बोलते हैं भाज्य, इसको बोलते हैं हम लोग भाज्य, और इसको बोलते हैं भागफल, क्या बोलते हैं भागफल, और भागफल, इसको हम लोग बोलते हैं भाजक। क्या बोलते हैं? भाजक। और इसको जो नीचे आ जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? शेष या शेषफल बोलते हैं, ठीक है। इसे आर से डिनोट किया जाता है और क्यों इसको भागफल को क्यू से और भाज्य को ए से और भाजक को बी से, इस तरह से हम लोग सूचित करते हैं इंग्लिश के लिए। अब जो है इसको हम लोग जब यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करने के लिए क्वेश्चन में बोल दिया है तो उस विधि से ही हम लोग हल करेंगे, ठीक है। तो लिख लेते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, लिखेंगे यहाँ पे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, प्रमेयिका से, क्योंकि हम लोग को इसी विधि से बनाना है। तो इस विधि में क्या कहता है कि एक दो फार्मूला, एक फार्मूला होता है, उसको हिंदी में भी लिख सकते हैं, इंग्लिश में, दोनों हम आपको बता देते हैं कि ताकि आपको प्रॉब्लम कहीं नहीं होगा। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ये भाज्य, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग भाज्य बराबर भाजक गुणे भाग फल प्लस शेष, प्लस शेषफल भी लिख सकते हैं या शेष लिख सकते हैं, ठीक है। अब जो है इसी को हम लोग को इंग्लिश में कैसे लिखेंगे, तो भाज्य को देखिए यहाँ पे डिनोट किए हैं ए से, तो इसको हम लोग ए लिख देंगे। और भाजक को क्या चीज़ से लिखे हैं, भाजक को बी से, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, बी लिख देंगे। और यहाँ पे गुणा है तो गुणा, यहाँ पे भागफल को देखिए क्यू से, तो क्यू से, और प्लस है तो प्लस, और फिर शेषफल को आर से, तो शेषफल हो गया हमारा आर। इस तरह से हमारा ये भय, ये फार्मूला बनता है और हिंदी में ऊपर बनाए हैं और इंग्लिश में नीचे बनाए हैं। पर इसमें एक कंडीशन होता है, कहता है जीरो छोटा होगा या बराबर होगा आर से। क्या कहता है कि जीरो, जीरो छोटा होगा या बरा, बराबर होगा आर के, और आर छोटा होगा हमेशा किससे, बी से। क्यों? क्योंकि वैल्यू बी का वैल्यू हमेशा क्या होता है जी, बड़ा होता है शेष से। अगर शेष से छोटा हो जाएगा तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं, ठीक है। अब जो है इसका बनाना चालू करेंगे। तो ए हमारा कितना है फर्स्ट क्वेश्चन में, ए हमारा 225 है, तो ए के जगह हम लोग लिख देंगे 225, अब बराबर है तो बराबर यहाँ पे हम लोग लिख रहे हैं, ए के जगह हम लोग कितना लिखेंगे 225, बराबर है तो बराबर। बी का वैल्यू देखिए यहाँ पे 135 लिखा है, तो 135 ये वाला बी का वैल्यू लिख रहे हैं। गुणा है तो गुणा, क्यू का वैल्यू कितना है, क्यू देखिए वन आया है, तो हम लोग क्यू की जगह हम लोग क्या लिख रहे हैं वन, और प्लस है तो प्लस, और आर कितना आया है हमारा नब्बे, तो ये हो गया आपका नब्बे। इसमें एक इस कंडीशन को अप्लाई कर देना है, यहाँ लिख देना है जहाँ जहाँ आर बराबर नॉट ज़ीरो. देखिए यहाँ पे आर का वैल्यू जीरो आया है, नहीं आया है, तो इसी को मैथ भाषा में हम लोग लिखते हैं आर बराबर नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे जो है नॉट जीरो हो गया, फिर दूसरा कंडीशन में अब ये ए हो गया और ये अब बी हो गया और ये क्यू हो गया और नीचे जो आएगा ये आर हो गया। अब ये शेषफल हो गया क्योंकि दूसरा कंडीशन हम लोग अप्लाई किए हैं। तो अब जो है यहाँ पे अप्लाई किए हैं तो दूसरा नंबर लिखेंगे। तो इसमें देखिए तो ए कौन है 135, तो 135 ए के जगह 135 और बी इसमें कौन है, बी है 90, तो 90 लिख दिए और गुणा है तो गुणा यहाँ पे, और क्यू का वैल्यू कितना है, क्यू इसमें आया है वन, तो वन लिख दिए हैं, प्लस है तो प्लस, और फिर आर देखिए इसमें 45 आ गया है, 45। यहाँ भी आर का वैल्यू क्या हुआ, जीरो नहीं आया, जहाँ आर बराबर क्या हुआ, आर बराबर नॉट जीरो आ गया। यहाँ भी आपका वैल्यू अभी जीरो नहीं आया है, तो फिर अगले बढ़ना है, जब तक जीरो नहीं आता है तब तक आपका एच सी एफ फाइनल नहीं होता है। अब जो है नेक्स्ट है आपका ये वाला, यहाँ तक हम लोग काम कर चुके हैं। अब देखिए फिर ये हो गया ये, और ये हो गया बी, ये हो गया आपका क्यू, और ये नीचे वाला आर, तो आर तो जीरो हो गया है क्योंकि घटेगा तो कितना होगा जीरो, तो अब यहाँ कट गया है तो जीरो नब्बे में से नब्बे गया कितना बच जाएगा, नब्बे में से नब्बे जाएगा जीरो बच जाएगा, ठीक है। तो उसी तरह अब इस कंडीशन को लिखेंगे तो ए बराबर कितना है नब्बे, और फिर क्या है बी बराबर, यहाँ बी है तो बी का वैल्यू है वहाँ पे देखिए यहाँ पे पैंतालीस, तो पैंतालीस, और फिर गुणा है, देखिए यहाँ पे गुणा है तो गुणा, और फिर क्यू का वैल्यू, ये क्यू का वैल्यू इस सामने आ रहा है तो क्यू का वैल्यू कितना है टू, तो ये टू लिख दिए, आप प्लस है तो प्लस, और फिर आर का वैल्यू कितना है जीरो, तो जीरो लिख देंगे क्योंकि आर का वैल्यू जीरो। अब यहाँ हम लोग लिख देंगे जहाँ आर बराबर जीरो, यहाँ पे आर का वैल्यू जीरो हो गया, वहीं पर हमारा बी का वैल्यू, ये बी का वैल्यू ये वाला है, बी का वैल्यू क्या होगा हमारा एच सी एफ हो जाएगा, या जहाँ पे कट जाता है आपका भागफल लास्ट हो जाता है, यहाँ पे भाजक से जिस भाजक से कट जाता है उसी को हम लोग एच सी एफ बोलते हैं। तो यहाँ पे 45 एच सी एफ हो गया, वहाँ यहाँ पे भी देखिए 45 एच सी एफ हो गया, नियम के अनुसार यहाँ भी 45 पर एच सी एफ हो गया है। अब इसको केवल एक भाषा में लिख दीजिए, आप लोग तो बहुत टैलेंट है जी, आप लोग लिख ही सकते हैं। तो चलिए एक बार बता देते हैं, लिखना तो है ही, एक बार बता देते हैं। तो चलिए इसको हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, इसलिए 135 ओवर ओवर 225 का एच सी एफ, क्या चीज़ एच सी एफ बराबर कितना आया है 45, कितना आया है 45 आया है, तो 45 यही जो है हमारा आंसर हो गया। इस तरह से आप लोग जो है 1.1 का क्वेश्चन नंबर 1 का टोटल क्वेश्चन बना सकते हैं। अगर नहीं बनेगा तो आप फिर मुझे कमेंट करके बताइए, हम आपको जरूर बताएंगे। अगर इस मेथड से नहीं क्लियर होगा तो दूसरा भी तरीका बताएंगे आपको, घबराइएगा मत, कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।